Welcome YouTube, I am Aniket and you are watching Vet Study. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं factor affecting quality and quantity of milk production. मतलब वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि अफेक्ट करते हैं क्वालिटी और क्वांटिटी ऑफ मिल्क प्रोडक्शन को। ये चीज़ इसलिए इंपॉर्टेंट है डिस्कस करनी, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और जो रियल लाइफ मतलब जो इसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है वो भी इंपॉर्टेंट है। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बता देता हूँ कि ये क्वेश्चन कई बार आया हुआ है, ठीक है, एग्ज़ाम के अंदर, तो इसलिए आप इसे बहुत ध्यान से सुनेंगे अगर आपको सिर्फ एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखना है, और प्रैक्टिकली तो इसका जो सिग्निफिकेंस है वो है ही, ठीक है, रियल लाइफ के अंदर, क्योंकि अगर आपके मिल्क की क्वालिटी अच्छी नहीं है, क्वांटिटी अच्छी नहीं है, तो कौन खरीदेगा आपके मिल्क को, ठीक है। तो अगर आपको ग्रो करना है डेयरी फार्मिंग के अंदर तो क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों ही अच्छी होनी चाहिए। अब उन्हें कौन-कौन से फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं वो हमें यहाँ पर देखना है, ठीक है, क्योंकि उनके बारे में जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहली बात करते हैं वो है ब्रीड। तो ब्रीड ग्रेटली इन्फ्लुएंस करती है फैक्टर्स को, इनको ये एक फैक्टर है जो कि मिल्क प्रोडक्शन और क्वांटिटी को अफेक्ट करती है, क्वालिटी को। तो इसके अंदर हमारा ब्रीड के अंदर क्या है कि जो हमारी इंडिजिनस ब्रीड है काउ की, जो शाहीवाल है, गिर है, थारपारकर है, रेड सिंधी है, ये सारी ही ब्रीड्स मिल्क देती हैं हायर फैट के साथ। हायर फैट परसेंटेज इनके मिल्क के अंदर होती है, जो कि मैंने लास्ट वीडियो के अंदर भी आपको बताया था। इसके साथ साथ प्रोटीन कंटेंट भी ज़्यादा होता है इन ब्रीड के अंदर क्रॉस ब्रीड के कंपैरिजन में, ठीक है। अगर आप मान लीजिए कि आपने एक क्रॉस ब्रीड बनाई, मान लीजिए आपने शाहीवाल और एच एफ, ठीक है, होल्स्टीन फ्रिशियन का यूज़ करके एक क्रॉस ब्रीड बनाई, ठीक है, और एक प्योर शाहीवाल है, तो जो जनरल ट्रेंड देखा गया है वो ये देखा गया है कि जो हमारी प्योर जो इंडिजिनस ब्रीड है ना, उनके अंदर फैट परसेंटेज ज़्यादा होगा क्रॉस ब्रीड के कंपेरिजन में। इसके अलावा जो वेरिएशन आती है इनके अंदर, variation in the ability of cow to produce total milk fat and solid not fat S N F is an inherited character. ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये जो solid not fat S N F value आपको शायद सुना हो, और फैट परसेंटेज, ये एक इनहेरिटेड कैरेक्टर है, ठीक है। और uh, मैं आपको बता दूं कि ये जो एस एन एफ और फैट और प्रोटीन, uh, जिन्हें हम बोलते हैं मिल्क कंपोजिशन, इनकी हेरिटेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, मतलब हाई होती है इनकी हेरिटेबिलिटी। ज़्यादा होने का मतलब क्या है कि ज़ीरो पॉइंट फोर से ज़्यादा होती है, ठीक है। ये आप आगे पढ़ेंगे कि ज़ीरो पॉइंट फोर से ज़्यादा होने का हेरिटेबिलिटी का मतलब क्या होता है। इसके अलावा जो एक जनरल ट्रेंड की, जनरल अजम्पशन की अगर मैं बात करूं तो मिल्क प्रोडक्शन जैसे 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 इंक्रीज होता है फैट परसेंटेज कम होती जाती है, मतलब कि ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। याद होगा आपको मैंने लास्ट वीडियो के अंदर बताया था कि हमारे जो कैटल हैं, जो इंडियन ब्रीड के कैटल्स हैं, उनके अंदर मिल्क प्रोडक्शन तो कम होता है बट उनकी फैट परसेंटेज ज़्यादा होती है, ठीक है। वहीं पर यूरोपियन कैटल के अंदर क्या होता है, मिल्क प्रोडक्शन ज़्यादा होती है और फैट परसेंटेज कम होता है रिलेटिवली। यहीं पर ये, ये ही फोर्थ पॉइंट आ, आ जाता है इसके अंदर, देख सकते हैं आप कि फोर्थ पॉइंट में क्या बताया कि जो जेब्यू कैटल हैं या फिर इंडियन ओरिजिन के जो कैटल हैं, उनके अंदर सेवन परसेंट तक मिल्क फैट जो है वो पहुँच जाता है और ये वेरी करता है कंसिडरेबली, मतलब कि ये ब्रीड टू ब्रीड, क्योंकि जो इंडियन कैटल हैं, जो देसी काउज हैं, उनके अंदर भी तो डिफरेंट ब्रीड हैं, तो डिफरेंट ब्रीड के अकॉर्डिंग भी ये वेरी करेगा। इसके अलावा ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल भी वेरी करता है, मतलब ऐसा नहीं है कि अगर एक शाहीवाल ब्रीड की काउ है तो सभी के सभी बिल्कुल सेम ही फैट देंगी, उनके सभी का जो मिल्क के अंदर जो फैट है वो सभी का इक्वल होगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। इंडिविजुअल वेरिएशंस भी आते हैं, बट हाँ ये बात अलग है कि ये जो वेरिएशंस हैं ब्रीड के अंदर, इंडिविजुअल के अंदर, ये बहुत माइनर वेरिएशंस होते हैं, ठीक है, बट हाँ वेरिएशन होते हैं, ये बात आपको जान लेनी है। इसके बाद बात आती है variability among cow within a breed. Within a breed भी काउज के अंदर वेरिएशन आती हैं, जैसे कि fat, fat content, protein, lactose, ये सब देखा गया है कि जेनेटिकली डिटरमाइन होते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि हाई हेरिटेबिलिटी इनकी होती है। इसके अलावा हेरिटेबिलिटी जो पोटेंशियल मिल्क प्रोडक्शन है उसे भी डिटरमाइन करती है, ठीक है। हालांकि हेरिटेबिलिटी लो होती है मिल्क प्रोडक्शन की, पर होती तो है, भले ही लो हो पर है तो हेरिटेबिलिटी। इसके अलावा जो S N F percentage, fat percentage और मिल्क प्रोडक्शन, ये कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि मोस्ट प्रोडक्टिव जो काउज हैं उन्हें, उन्हें इंडिकेट करेंगे। मतलब अगर आप कलिंग करने जा रहे हैं तो इन सारे जो चीज़ें हैं, इन फैक्टर्स को आपको देखना होगा, उसके बाद ही आप कल करें। मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ मिल्क प्रोडक्शन, भाई कौन सी काउ है वो ज़्यादा मिल्क दे रही है, कोई काउ कम मिल्क दे रही है, तो बस जो काउ ज़्यादा दे रही है उसे रख लो और बाकी जो कम दे रही है उन्हें हटा दो, ठीक है। तो सिर्फ एक फैक्टर को आपको नहीं देखना, आपको वहाँ पर फैट परसेंटेज भी देखना है, आपको वहाँ पर एस एन एफ परसेंटेज भी देखना है, क्योंकि ये सारी ही चीज़ें मिलकर के कंप्लीट आपको इमेज देगी उसका होकर, ठीक है। तो ये कलिंग के समय ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। इसके अलावा बात आती है स्टेज ऑफ लैक्टेशन की। तो देखिए स्टेज ऑफ लैक्टेशन भी इन्फ्लुएंस करती है जो मिल्क कॉन्स्टिट्यूएंट है उनको, ठीक है, मतलब क्वालिटी को इन्फ्लुएंस करती है और क्वांटिटी को भी। कैसे इन्फ्लुएंस करती है? अब देखिए लैक्टेशन जो पूरा है काउ का, उसमें वो कौन सी स्टेज के अंदर है, ये कैसे आप ये कैसे डिटरमाइन करती है वो देखिए। जो ये चीज़ देखी गई है कि पार्चुरेशन के पाँच दिन के बाद, ठीक है, five days after the parturition variation greatest आती है मिल्क के अंदर, मिल्क कंपोजिशन के अंदर ग्रेटेस्ट वेरिएशन आती है। कैसे मैं कह रहा हूँ, क्योंकि पता है आपको कि इनिशियली टेन डेज़ तक, ऑलमोस्ट टेन डेज़ तक कोलेस्ट्रम आता है, ठीक है, चाहे वो भाई ह्यूमंस का भी, ह्यूमंस के अंदर भी कोलेस्ट्रम प्रोड्यूस होता है, सिमिलरली यहाँ पर काउज के अंदर भी होता है। अब ये जो कोलेस्ट्रम है ये क्या होता है, इसके अंदर कुछ चीज़ें ज़्यादा होती हैं, कुछ चीज़ें इसके अंदर कम होती हैं। कुछ चीज़ें ज़्यादा वो कौन कौन सी हैं, इसके अंदर विटामिन ए एंड डी ज़्यादा होता है, ठीक है, इसके अलावा आयरन, इसके अलावा calcium, phosphorus, magnesium and chloride, ये सारे ही कंपोनेंट ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा इसके अंदर आपको पता है इम्यूनोग्लोबुलिन्स भी होते हैं, एंटीबॉडीज़, ठीक है।
यहाँ पर एक चीज़ जो कम होती है वो है लैक्टोज़। तो लैक्टोज़ यहाँ पर कोलेस्ट्रम के अंदर कम होती है। अब क्या होता है, कोलेस्ट्रम नॉर्मल मिल्क के अंदर कन्वर्ट हो जाता है 10 दिन के अंदर, ठीक है। मतलब कि अगर किसी काउ ने आज वो पार्चुरेशन हुआ तो ऑलमोस्ट, मतलब ये कोई ऐसा नहीं है कि भैया टेन डेज़ तो मतलब टेन डेज़, बिल्कुल टेन डेज़ के अंदर हो जाएगा, ये सिर्फ एक एस्टिमेट है, ठीक है, एक एवरेज है। तो ऑलमोस्ट टेन डेज़ के अंदर क्या होगा कि नॉर्मल मिल्क में कन्वर्जन हो जाएगा और धीरे धीरे क्या होगा, लैक्टोज भी इंक्रीज होना स्टार्ट होता है, ठीक है। इनिशियली लैक्टोज कम होता है, उसके बाद क्या रहता है कि टेन डे पर नॉर्मल मिल्क में कन्वर्ट हो गया, उसके बाद नाइन्टी डे तक, नाइन्टीथ डे मतलब कि मैं पार्चुरेशन से बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो नाइन्टीथ डे तक वो कांस्टेंट रहेगा और फिर उसके बाद नाइन्टी वन जो डे होगा उससे जो मिल्क यील्ड है वो थोड़ी थोड़ी कम होनी स्टार्ट हो जाएगी और प्रोटीन इंक्रीज करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। अब जो लैक्टोज है वो प्रैक्टिकली कांस्टेंट रहती है, ठीक है, बट एक्सेप्ट एक फेज़ में मैंने आपको बताया कि कोलेस्ट्रम के अंदर कम होती है, बाकी पूरे टाइम मतलब कि जो जहाँ से नॉर्मल मिल्क स्टार्ट हुआ वहाँ से पूरे टाइम कांस्टेंट रहती है लैक्टोज, ठीक है। तो ये यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कहीं पर भाई प्रोटीन बढ़ रहा है, कहीं पर लैक्टोज बढ़ रही है, कहीं पर कम हो रही है, कहीं पर वाइटामिन बढ़ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें क्या बता रही हैं कि मिल्क कंपोजिशन चेंज हो रही है। इसके अलावा जैसे जैसे जो एनिमल का मतलब लैक्टेशन लेंथ जैसे जैसे बढ़ती जाती है, लैक्टेशन पीरियड उसका बढ़ता जाता है, तो उसका जो मिल्क यील्ड है वो भी कम होती जाती है। मैंने आपको बताया ये लैक्टेशन कर्व में कि पहले इंक्रीज़ होगा, ठीक है, फिर पीक तक पहुंचेगा, फिर उसके बाद डिक्रीज़ होता जाएगा, ठीक है। और ये जो डिक्रीज़ होने का फिनोमेना है ये बहुत ज़्यादा जल्दी होता है इंडियन कैटल्स के अंदर और यूरोपियन कैटल्स के अंदर थोड़ा स्लो होता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर स्टेज ऑफ लैक्टेशन कैसे इन्फ्लुएंस करती है वो हमने चीज़ देखी। स्टेज ऑफ लैक्टेशन के बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट फैक्टर की, और वो है हमारा ईस्ट्रस एंड प्रेगनेंसी। तो ईस्ट्रस और प्रेगनेंसी की भी अफेक्ट करती है मिल्क प्रोडक्शन को, मिल्क प्रोडक्शन में मतलब क्वांटिटी को और क्वालिटी को कैसे अफेक्ट करता है देखिए। जब ईस्ट्रस के समय जो मिल्क प्रोडक्शन है, मिल्क यील्ड है एनिमल की, वो कम हो जाती है। इसके अलावा फैट परसेंटेज इंक्रीज हो जाता है। इसका पॉसिबल रीज़न ये माना गया है कि ईस्ट्रस के समय एक तो पहला तो ये है कि हार्मोनल चेंजेस होते हैं, दूसरा क्या है कि एनिमल एक्साइट होने की वजह से, एक्साइटमेंट में होने की वजह से वो मिल्क को होल्ड कर लेता है, ठीक है। तो इसी वजह से जो मिल्क यील्ड है वो आ, कम हो जाती है और फैट परसेंट इंक्रीज हो जाता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी, तो प्रेगनेंसी में क्या होता है कि मिल्क यील्ड कम हो जाती है अबाउट सिक्स मंथ पर, ठीक है, सिक्स मंथ जेस्टेशन के सिक्स मंथ से जो मिल्क यील्ड है वो कम होनी स्टार्ट हो जाती है और एंड तक, मतलब जेस्टेशन के एंड तक वो इंक्रीज ही होती रहती है, मतलब वो जो कम होने का वो एक वो कम होता जाता है, मिल्क जो प्रोडक्शन है वो कम होता जाता है। तो इसका पॉसिबल रीज़न क्या हो सकता है कि आपको पता है कि जो फीटस है वो क्या करता है, करने लगता है, वो कॉम्पीट करने लगता है न्यूट्रिएंट में। अब वो किसके साथ कॉम्पीट कर रहा है, भाई देखिए मिल्क प्रोडक्शन के लिए भी न्यूट्रिएंट्स चाहिए और जो फीटस है उसे भी न्यूट्रिएंट चाहिए, तो ये पॉसिबल रीज़न हो सकता है कि वो उसके साथ कॉम्पीट करता है। इसके अलावा हार्मोनल चेंजेस तो उस समय भी हो रहे होते हैं प्रेगनेंसी के टाइम पर भी। इसके बाद हमारा नेक्स्ट फैक्टर आता है कि मिल्किंग टाइम के अंदर भी वेरिएशन होना वो भी एक पॉसिबल रीज़न है कि चेंज हो सकते हैं मिल्क कॉन्स्टिट्यूएंट। जैसे कि जो फैट परसेंटेज है वो फैट परसेंटेज जो लास्ट ड्रॉन मिल्क है उसके अंदर हायर होता है, ठीक है। मतलब कि जो मिल्क बाद में आता है ना उसके अं-, उसके अंदर फैट ज़्यादा होता है, और जो मिल्क आप इनिशियली निकालते हैं उसके अंदर फैट कम होता है। कितना डिफरेंस आता है कि 1.9% आप देख सकते हैं कि जो पहला फर्स्ट ड्रॉन मिल्क है उसके अंदर 1.9% ही फैट होता है, और जो लास्ट ड्रॉन मिल्क है उसके अंदर 6.8% होता है, तो इतना डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा बात आती है एज वेरिएशन की। तो एज वेरिएशन जैसे कि मैं बता चुका हूँ पहले भी कि मोस्ट काउज मैच्योरिटी अपनी अचीव कर लेती हैं सिक्स ईयर्स ऑफ एज पर। अब जितनी ज़्यादा काउ ओल्ड होगी उसके अंदर फैट कंटेंट उतना ही ज़्यादा डिक्रीज़ होने लगता है एज के साथ साथ, ठीक है। अब कैसे डिक्रीज़ होता है? ये डिक्रीज़ होता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट के साथ पर लैक्टेशन, यूनिट्स पर लैक्टेशन। इस, इस तरह जो फैट है वो हमारा डिक्रीज़ होता है ओल्डर काउज के अंदर। इसके अलावा जो एस एन एफ वैल्यू है, सॉलिड नॉट फैट, वो ज़्यादा ग्रेटर एक्सटेंट से वो हमारा डिक्रीज़ होता है। इसके बाद बात आती है size of animal. Size of animal के बारे में मैं आपको पहले लास्ट वीडियो के अंदर भी मैं बता चुका हूँ, एक बार फिर बता देता हूँ कि जितना अगर आपके सारे फैक्टर्स कांस्टेंट हैं तो आप लार्जर काउज़ को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे। क्यों देंगे? क्योंकि लार्जर काउज़ का जो अडर साइज़ है वो ज़्यादा है, जिसकी वजह से अडर सिक्रेटरी टिश्यूज़ भी ज़्यादा होंगे। इसके अलावा उनका डाइजेस्टिव सिस्टम भी बड़ा होगा, तो वो ज़्यादा खाना खा पाएंगे, उससे ज़्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब कर पाएंगे, ज़्यादा न्यूट्रिएंट बॉडी के अंदर जाएंगे, ज़्यादा न्यूट्रिएंट मिल्क प्रोडक्शन को भी न्यूट्रिएंट ही तो चाहिए, तो वो भी ज़्यादा होगा। इसके अलावा मोर मिल्क यील्ड देखी गई है। तो ये सारे फैक्टर्स हमें क्या बताते हैं कि अगर बाकी सारे फैक्टर्स सिमिलर हैं तो लार्जर काउज़ को आप प्रेफरेंस देंगे। इसके बाद फैक्टर आता है फीड। फीड का कहीं ना कहीं डायरेक्ट इफेक्ट होता है क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों पर ही मिल्क के, और स्पेशली क्वालिटी पर ज़्यादा अफेक्ट होता है फीड का। क्या इफ़ेक्ट है कि जो फैट परसेंटेज है फीड के अंदर वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है फैट परसेंटेज इन मिल्क के अंदर। मतलब जितना आप फीड के अंदर फैट परसेंटेज दोगे वो उतना ही मिल्क के अंदर डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करेगा। अब ये कैसे करता है? अगर आप कुछ हमारी फीड हैं जैसे कि cotton seed oil, linseed oil, soybean oil, अगर ये चीज़ें आप फीड के अंदर इंक्लूड कर देते हैं एनिमल की, तो देखा गया है कि जो फैट परसेंटेज है मिल्क के अंदर वो क्या होता है, वो इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है, अगर आप इन्हें ऐड करते हैं तो। इसके अलावा जो मिनिमम फ़ैट है फीड के अंदर वो रिक्वायरमेंट उसकी होती है नॉर्मल मिल्क प्रोडक्शन के लिए। अगर आपने मिल्क अगर आपने फीड के अंदर नॉर्मल फैट नहीं रखा, इसीलिए यहीं पर ही सिग्निफिकेंस आता है एनिमल न्यूट्रिशन का कि अगर आपने नॉर्मल आपको पता नहीं है कि भाई फ़ैट हमें कितना रखना है, और उसकी वजह से क्या होगा कि जो मिल्क प्रोडक्शन है उस पर इन्फ्लुएंस वो करेगा, उसको इन्फ्लुएंस करेगा और आपका प्रोडक्शन जो है वो वहाँ पर इफेक्ट होगा। इसके अलावा यहाँ पर बात आती है कि अगर हाई फैट डाइट आप दे रहे हैं एनिमल को, क्योंकि आपको चाहिए हाई फैट इन मिल्क, तो उससे क्या होगा, उससे एक डिसएडवांटेज भी है। वो डिसएडवांटेज क्या है कि जो मिल्क का प्रोटीन है कैसीन, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, वो डिक्रीज़ हो जाएगा।
ठीक है, तो प्रोटीन कंटेंट मिल्क का क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है जैसे आप फैट बढ़ाते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट जो फैक्टर आता है वो है सीज़न। सीज़न काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है और इसके अंदर मैं आपको डिफरेंट चीज़ें बताऊंगा। पहला पॉइंट आता है कि 40 डिग्री फ़ारेनहाइट से 70 डिग्री फ़ारेनहाइट का ये एक कंफर्ट जोन है, नॉर्मल टेम्परेचर है, इसके अंदर कोई भी इफेक्ट नहीं आता मिल्क प्रोडक्शन के ऊपर। इसके अलावा अगर आप बिलो 40 डिग्री फ़ारेनहाइट जाएंगे तो इसके अंदर कोई एडवर्स इफेक्ट तो नहीं आता कि भाई कोई बहुत ज़्यादा डेट्रीमेंटल इफेक्ट आ गए एनिमल के ऊपर, बट हाँ यहाँ पर एनिमल को एक्स्ट्रा फीड की ज़रूरत होती है। इसके अलावा अगर आप 5 डिग्री से भी कम जाते हो तो उसके बाद क्या होगा, यहाँ पर डेट्रीमेंटल इफेक्ट मिल्क यील्ड के ऊपर आना स्टार्ट हो जाता है। और एक चीज़, एक जनरल ट्रेंड देखा गया है कि जो लार्जर ब्रीड्स हैं वो ज़्यादा टॉलरेंट होती हैं लो टेम्परेचर के then the smaller breed. ये आपने चीज़ ट्वेल्थ क्लास में भी पढ़ी होगी, ठीक है, और फिजियोलॉजी के अंदर भी पढ़ी होगी। आपने ये चीज़ देखी होगी कि जो स्मॉलर एनिमल्स हैं वो बहुत ज़्यादा कोल्डर एनवायरनमेंट में नहीं पाए जाते। क्यों? क्योंकि स्मॉलर एनिमल्स का जो रिलेटिव सरफेस एरिया होता है वो ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से उनके अंदर हीट लॉस ज़्यादा होता है, इसीलिए स्मॉलर एनिमल्स नहीं मिलते। यही सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी है कि भाई जो स्मॉलर ब्रीड्स हैं वो ज़्यादा टॉलरेट नहीं कर सकती लो टेम्परेचर को, बट लार्जर ब्रीड कर सकती हैं। लार्जर ब्रीड मतलब कि जैसे हॉल्स्टन फ्रिशियन, बट जर्सी नहीं कर सकती, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। और ये चीज़ वहाँ पर भी इसका सिग्निफिकेंस है। मान लीजिए बहुत कोल्डर एनवायरनमेंट है तो वहाँ पर आप किसी को क्या सजेस्ट करेंगे कि आप लार्जर ब्रीड पालिए या फिर आप स्मॉलर ब्रीड पालिए, ठीक है। तो वहाँ पर आप करेंगे कि भाई आप लार्जर ब्रीड रखिए क्योंकि ये ज़्यादा टॉलरेंट होती हैं लो टेम्परेचर के लिए, ठीक है। तो ये इसका सिग्निफिकेंस यहाँ पर आ जाता है। इसके अलावा क्या है कि fat percentage, S N F value ये इंक्रीज होते हैं जैसे जैसे टेम्परेचर कम होता है। और अगर 75 डिग्री फ़ारेनहाइट से आप टेम्परेचर और ऊपर ले गए तो मिल्क यील्ड कम होती चली जाती है, ठीक है। तो टेम्परेचर इन्फ्लुएंस ये है। इसके अलावा स्मॉलर ब्रीड्स, जैसे मतलब हमने लार्जर ब्रीड के बारे में देखा, ऐसी स्मॉलर ब्रीड्स ज़्यादा टॉलरेंट होती हैं हाई टेम्परेचर पे। सेम कॉन्सेप्ट वही है हीट लॉस वाला। इसके अलावा मिल्क प्रोडक्शन 15 टू 50 परसेंट, 15 टू 50 परसेंट ज़्यादा हो जाता है मानसून के अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, मतलब मानसून सीजन के अंदर मिल्क प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाता है। इसके अलावा बात करते हैं डिसीज़ की। तो डिसीज़ में एक जनरल डिसीज़ है भाई जो सबसे ज़्यादा अफेक्ट करती है ना, मैं आपको कहूँ जो मिल्क प्रोडक्शन को सबसे ज़्यादा अफेक्ट करती है तो वो है मैस्टाइटिस, ठीक है। बाकी सारी डिसीज़ एक तरफ और ये मैस्टाइटिस एक तरफ, ठीक है। ये मैस्टाइटिस ही है जो सबसे ज़्यादा परेशान करती है। तो ये मैस्टाइटिस में क्या होता है कि मैस्टाइटिस की कंडीशन के अंदर जो लैक्टोज कंटेंट है वो डिक्रीज़ हो जाता है मिल्क का। इसके अलावा क्लोराइड कंटेंट इंक्रीज़ हो जाता है, कैसीन या फिर प्रोटीन कंटेंट डिक्रीज़ हो जाता है, हीट सेंसिटिव प्रोटीन्स बढ़ जाते हैं, सॉल्यूबल नाइट्रोजन बढ़ जाती है, पीएच एल्कलाइन साइड की तरफ चली जाती है और फैट परसेंटेज 0.3 परसेंट तक कम हो जाता है सीवियर मैस्टाइटिस के अंदर, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैस्टाइटिस के अंदर जो मिल्क कंपोनेंट है वो कितना वेरी कर जाते हैं, ठीक है, डिसीज कंडीशन के अंदर। इसके अलावा हमारे कुछ अदर फैक्टर्स भी आते हैं, जिसके अंदर हमारा सबसे पहला फैक्टर है वो है लेंथ ऑफ ड्राई पीरियड।
अब ड्राई पीरियड क्या है कि जिसके अंदर जो एनिमल है वो मिल्क प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। ये किस लिए इंपॉर्टेंट है? ड्राई पीरियड ऑलमोस्ट हम मानते हैं कि 60 डेज़ का होना चाहिए। ड्राई पीरियड इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वो टाइम है जिसके अंदर जो काउ है वो अपने अंदर रिजर्व कर रही होती है न्यूट्रिएंट्स को, ताकि वो जब नेक्स्ट लैक्टेशन में आए तो वो अच्छा प्रोडक्शन दे पाए। ठीक है, इसके अंदर जो अडर है वो भी अपने आप को प्रिपेयर कर रहा होता है, यूट्रस भी अपने आप को प्रिपेयर कर रहा होता है क्योंकि उसे यूट्रस को कंसीव करना है। ठीक है, तो ये ड्राई पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। और ऐसा कई लोग क्या करते हैं कि वो जब तक एनिमल प्रेग्नेंट है तो उसका अच्छे से वो ख्याल रखते हैं, बट अगर ड्राई पीरियड में क्या करते हैं वो सिर्फ उसे आ, मतलब ऐसे ही वो छोड़ देते हैं, वो ज़्यादा उस पर ध्यान नहीं देते। बट ड्राई पीरियड भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि जेस्टेशन पीरियड है। ठीक है, क्यों इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि वो एक प्रिपरेटरी फेज है एनिमल का, ठीक है, फॉर द लैक्टेशन पीरियड. तो अगर आप उसमें एनिमल पर ध्यान नहीं देंगे तो आ, क्या बोलते हैं, वो ज़्यादा अच्छा प्रोडक्शन नहीं प्रोड्यूस करेगा। और ये कुछ चीज़ें हैं जो कि एक नॉर्मल इंसान को और एक हम जो चीज़ें पढ़ लेते हैं उनमें डिफरेंस क्रिएट करती हैं। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि लेंथ ऑफ ड्राई पीरियड कितना होना चाहिए। इसके अलावा condition of cow at calving time, कि भाई काउ की कंडीशन कैसी है। अगर मान लीजिए वो गुड कंडीशन के अंदर है तो ऑलमोस्ट ये देखा गया है कि 25% ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस करती है जो एक काउ अच्छी कंडीशन में है देन जो कि एक पुअर कंडीशन में है, मतलब उससे ज़्यादा 25% ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस कर सकती है। तो ये कंडीशन ऑफ काउ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर मान लीजिए बी सी एस में हमने देखा कि अगर कोई काउ है वो बहुत ज़्यादा फैट कंडीशन में है, वेरी फैट कंडीशन में है, तो ऐसा देखा गया है कि उसके मिल्क भी के अंदर भी ज़्यादा फैट प्रोड्यूस होता है। इसके अलावा frequency of milking, frequency of milking मैंने जैसा बताया आपको इंडिया के अंदर more than 90% two time milking यहाँ पर प्रेफर करी जाती है। बट हाँ, अगर आप फ्रीक्वेंसी ऑफ मिल्किंग बढ़ाएंगे तो जाहिर सी बात है कि जो मिल्क प्रोडक्शन है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। बट फ्रीक्वेंसी ऑफ मिल्किंग का बटर फैट पर कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं होता है। इसके अलावा बात आती है इरेगुलर मिल्किंग। इरेगुलर मिल्किंग का मतलब क्या है कि जितना ज़्यादा मिल्क आप मतलब इरेगुलरली आप निकाल रहे हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि भाई एक रेगुलर इंटरवल पर आप मिल्किंग कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखा गया है more milk of slightly lower fat content is obtained following lower interval. अगर आप लोअर लॉन्गर इंटरवल रखेंगे तो उसमें ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस होगा जिसके अंदर फैट क्या होगा, कम होगा। तो ये इरेगुलर मिल्किंग के क्या हुए, कॉन्सिक्वेंसेज हुए। इसके अलावा चेंज ऑफ मिल्कर हो सकता है। चेंज ऑफ मिल्कर का क्या इन्फ्लुएंस होता है कि एनिमल किसी एक मिल्कर के साथ अगर वो कंफर्टेबल है और अगर आप मिल्कर को चेंज करते हैं तो हो सकता है कि वो उतना मिल्क let down ना हो एनिमल का, तो ये भी इन्फ्लुएंस करता है मिल्क प्रोडक्शन को। इसके अलावा हमारा जो सिक्स्थ फैक्टर आता है वो क्या है कि डे टू डे वेरिएशन। ये देखा गया है कि हमारा ऑलमोस्ट 0.1 से 2% की, ठीक है, 0.1 से 2% तक की डे टू डे वेरिएशन होती है। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर एक काउ एक particular percent milk fat percent produce कर रही है तो वो कॉन्टीन्यूस इतना ही कॉन्स्टेंटली उतना ही प्रोड्यूस करेगा। नो ठीक है, वो डे टू डे वेरिएशन भी होता है। इसके अलावा इंटरवल बिटवीन मिल्किंग वो भी इन्फ्लुएंस करता है फैट परसेंट को। और क्योंकि मॉर्निंग मैंने आपको बताया मॉर्निंग और इवनिंग ये दो ही टाइम है इंडिया के अंदर मोर देन नाइन्टी परसेंट के अंदर। तो क्या होता है कि मॉर्निंग से इवनिंग में टाइम इंटरवल कम मिलता है देन इवनिंग से अगली मॉर्निंग में, ठीक है? तो जिसकी वजह से फैट परसेंट चेंज होता है। बट ये देखा गया है कि एस एन एफ वैल्यू पर कोई भी चेंज नहीं आता, चाहे आप इंटरवल कितना भी कर लीजिए, ठीक है? तो ये इन शॉर्ट हमने ये सारे फैक्टर्स देखे जो कि मिल्क यील्ड को और मिल्क कंपोजिशन को, ठीक है, अगर मैं बा-, बात बताऊं तो मिल्क क्वालिटी को और मिल्क क्वांटिटी को अफेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको ये चीज़ डिटेल में पढ़नी चाहिए। Thanks for watching this video. If you like then please press the thumbs up and subscribe to Vet Study.